हे फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा, स्वागत है आपका मेरे किचन में। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ matar paneer की बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और लाजवाब सब्ज़ी। मगर इसको बनाने के लिए ना हमें क्रीम चाहिए, ना दही चाहिए, ना काजू चाहिए, ना कोई हमें इसमें घर की मलाई डालेंगे, तब भी इसका टेस्ट एकदम लाजवाब, एकदम halwai स्टाइल जैसे शादियों में बनती है ना matar paneer, बिल्कुल वैसा आने वाला है। तो वे चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। तो इस सब्ज़ी को बनाने के लिए मैंने गैस पे एक कढ़ाई रख दी है। इसमें हम डाल देंगे दो बड़े चम्मच के जितना तेल। आप यहाँ पे तेल थोड़ा ज़्यादा भी यूज़ कर सकते हैं, मैं यहाँ पे तेल थोड़ा कम डाल रही हूँ। और आप तेल अपनी पसंद से जो भी आप खाते हैं वो यूज़ कर लें। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो आधा चम्मच जीरा डाल देंगे, एक इंच दालचीनी का टुकड़ा, दो इलायचियों को थोड़ा खोल के डालेंगे, दो बड़ी इलायची को भी थोड़ा खोल के डाल देंगे, दो लौंग डालेंगे और एक तेज पत्ता डाल देंगे इसमें। सारे खड़े मसालों को कुछ सेकंड के लिए गर्म तेल में फ्राई कर लेंगे और चार से पाँच यहाँ पे हम लहसुन की कलियाँ डाल देंगे। ये लहसुन की कलियाँ थोड़ी सी बड़ी बड़ी है तो मैं तीन चार ही डाल रही हूँ, अगर आप छोटी वाली ले रहे हैं तो छः से सात डाल दें। एक इंच अदरक का टुकड़ा डाल देंगे और फिर से एक से दो मिनट तक के लिए फ्राई करेंगे जब तक कि अदरक और लहसुन हल्का से ब्राउन नहीं हो जाते हैं। दो मीडियम साइज़ के प्याज को रफली चॉप करके डाल देंगे और यहाँ पे प्याज को हमें हल्का सा सॉफ्ट हो जाने तक फ्राई कर लेना है। जैसे ही प्याज हमारे यहाँ पे हल्के से सॉफ्ट हो जाएंगे तब हम इसमें दो मीडियम साइज़ के टमाटर को रफली चॉप करके डाल देंगे। टमाटर डालने के बाद यहाँ पे मैं थोड़े से धनिया के जो डंठल होते हैं ना, इसको साफ़ करके डाल रही हूँ और साथ ही आधा छोटा चम्मच हम इसमें नमक डाल देंगे। अब टमाटरों को भी हमें एक से दो मिनट तक के लिए फ्राई कर लेना है। टमाटरों को भून के लेना यहाँ पे ज़्यादा ज़रूरी है। अगर हम टमाटरों को एक से दो मिनट तक नहीं भूनेंगे तो जो हमारी ग्रेवी बनेगी उसमें खट्टा खट्टा सा फ्लेवर आएगा, मतलब टेस्ट आएगा। तो एक से दो मिनट तक हम यहाँ पे टमाटरों को भून लेंगे जब तक कि टमाटर यहाँ पे हल्के से सॉफ्ट नहीं हो जाते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने टमाटर को दो से तीन मिनट तक के लिए भून लिया है और अब आप देख सकते हैं टमाटर यहाँ पे हल्के से सॉफ्ट हो गए हैं। तो बस इसी स्टेज पे अब हमें क्या करना है कि इसमें एक कप के जितना पानी डाल देना है और पानी डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। बस अब हम इसे ढक देंगे और ढक के इसे छः से सात मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पे अच्छे से पकने देंगे जब तक कि सारी चीज़ें इसमें एकदम अच्छे से गल नहीं जाती हैं। तो यहाँ पे छः से सात मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं कि सारी चीज़ें यहाँ पे एकदम बढ़िया से गल चुकी है। अगर आपको किसी भी स्टेज पे लगता है कि इसमें पानी ज़्यादा है तो आप फ्लेम को हाई करके इसका पानी चाहे तो थोड़ा सा सुखा भी सकते हैं। अब हमने जो खड़े मसाले इसमें डाले थे इसको हम इसमें से निकाल देंगे, जैसे कि तेज़पत्ता, दालचीनी और जो बड़ी इलायची है ना, ये तीन मसाले हम इसमें से निकाल देंगे। और बस अब हम गैस को बंद कर देंगे और इस पूरे मिक्सचर को अच्छे से ठंडा हो जाने देंगे। जब ये मिक्सचर अच्छे से ठंडा हो जाएगा तो हम इसे मिक्सी के जार में डाल देंगे और इसे एक स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमारा एकदम स्मूथ ग्रेवी मतलब प्यूरी बन के हो गई है तैयार। तो अब चलते हैं कढ़ाई की तरफ। तो यहाँ पे मैंने उसी कढ़ाई में फिर से उसको क्लीन करके इसमें दो बड़े चम्मच के जितना तेल और डाला है।
जैसे कि मैंने बताया कि ये सब्ज़ी मैं बहुत कम तेल में बना रही हूँ, आप चाहें तो थोड़ा ज़्यादा भी डाल सकते हैं, क्योंकि जब हम कोई स्पेशल सब्ज़ी बनाते हैं तो उसमें तेल थोड़ा सा ज़्यादा चलता ही है। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो आधा चम्मच हल्दी, एक से डेढ़ चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक से डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे। मैंने यहाँ पे देगी मिर्च डाली है, इससे तीखा भी हो जाता है और सब्ज़ी का कलर भी अच्छा आता है। अगर आपको लगता है कि तेल ज़्यादा गर्म है तो आप गैस को बंद करके भी डाल सकते हैं, नहीं तो हमारे मसाले जल जाएँगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद हमने जो प्यूरी बना के रखी थी मसालों की, ये इसमें डाल देंगे और अच्छे से इसको पहले एक दो बार मतलब एक से दो मिनट तक अच्छे से मिक्स करेंगे। उसके बाद हम इसे ढक देंगे और ढक के लो टू मीडियम फ्लेम पे बीच बीच में चलाते हुए हमें इसे छः से सात मिनट तक अच्छे से पका लेना है। जब तक यहाँ पे हमारी ग्रेवी पक रही है, हम अपना पनीर तैयार कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे 300 ग्राम पनीर लिया है और उसे इस तरह से छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। अब हम एक मिक्सी का जार लेंगे और इसमें से 50 ग्राम के जितना पनीर अलग निकाल लेंगे, मतलब मिक्सी के जार में निकाल लेंगे और बाकी पनीर को हम इसी तरह से छोड़ देंगे। आप चाहें तो पनीर को फ्राई करके भी ले सकते हैं। अभी जो मिक्सी के जार में हमने निकाला है, इसमें एक चौथाई कप दूध डाल देंगे। दूध आप कैसा भी यूज़ कर सकते हैं और इसे मिक्सी में चला के इसकी एक स्मूथ सा प्यूरी बना लेंगे। ये जो हमने दूध और पनीर की प्यूरी बनाई है ना, इससे हमारी सब्ज़ी का टेस्ट बहुत ज़्यादा शानदार आने वाला है। तो बस अब इसे साइड में रखते हैं और देख लेते हैं कि हमारी जो ग्रेवी है वो अच्छे से पकी है कि नहीं। तो यहाँ पे छः से सात मिनट हो चुके हैं इसको पकाते हुए और मैंने बीच बीच में इसको चला भी लिया था। और आप देख सकते हैं कि प्यूरी हमारी यहाँ पे काफ़ी गाढ़ी हो गई है और देख सकते हैं साइडों में से इसमें मतलब जाली बननी भी शुरू हो गई है। तब हम क्या करेंगे कि फ्लेम को हाई करेंगे और हाई फ्लेम पे अब हम इसे लगातार चलाते हुए दो से तीन मिनट तक अच्छे से भून लेंगे। इसे हमें तब तक भून लेना है जब तक कि इसका कलर चेंज नहीं हो जाता है और इसके किनारों से ऑयल सेपरेट होना शुरू नहीं हो जाता है। तो मैंने इसको तीन से चार मिनट हाई फ्लेम पे लगातार चलाते हुए भूना है और अब आप इसका कलर देख सकते हैं कितना एकदम चेंज हो गया है और इसके किनारों से ऑयल भी सेपरेट होना शुरू हो गया है। क्योंकि हमने इसमें बहुत ज़्यादा तेल नहीं यूज़ किया है तो तेल आपको इस तरह से सेपरेट होता हुआ नहीं दिखाई देगा। लेकिन ये जो ग्रेवी है ना बिल्कुल अब अच्छे से पक चुकी है। इसने पैन छोड़ना भी शुरू कर दिया है और भुने हुए मसालों की अब इसमें से बहुत अच्छी खुशबू भी आ रही है। तो बस इसी स्टेज पे हमें क्या करना है कि जो दूध और पनीर का हमने प्यूरी बनाई थी वो सारी हम इसी में डाल देंगे और इसको भी हम इसी मसाले के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे पहले। और जब ये पूरे मसाले के साथ एकदम अच्छे से मिक्स हो जाएगी तब हम इसे लगातार चलाते हुए एक से दो मिनट तक के लिए इसको भी भून लेंगे। तो यहाँ पे एक से दो मिनट हो चुके हैं। मैंने पनीर को भी अच्छे से मतलब दूध और पनीर वाले मिक्सचर को भी इस पूरे मसाले के साथ एकदम बढ़िया से भून लिया है। मसाला हमारा एकदम अच्छे से पक चुका है। तो बस इसी स्टेज पे हम क्या करेंगे कि इसमें गर्म पानी ऐड कर देंगे। मैंने मिक्सी के जार को ही थोड़ा सा गर्म पानी से रिंस करके ये पानी इसमें ऐड कर दिया है। टोटल हम इसमें दो कप के जितना पानी ऐड करेंगे। ग्रेवी की कंसिस्टेंसी आप कैसी रखना चाहते हैं, गाढ़ी या फिर पतली, उसी हिसाब से आप पानी इसमें ऐड कर सकते हैं। मैंने टोटल इसमें दो कप के जितना पानी ऐड किया है। एक कप पानी मैंने पहले डाल दिया था और एक कप पानी अब मैं इसमें अब डाल रही हूँ। और ध्यान है कि आपको इसमें हल्का गर्म पानी ही डालना है, ठंडा या फिर कच्चा पानी आप इसमें ना डालें।
अब अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे पूरे ग्रेवी के साथ और इस ग्रेवी में हम अब एक बॉईल आ जाने देंगे। क्योंकि हमने गर्म पानी डाला है तो आप देख सकते हैं तुरंत ही इसमें बॉईल आना शुरू हो गया है। अब मैंने यहाँ पे एक कप के जितने ये फ्रोज़न मटर लिए हैं, ये इसमें ऐड कर देंगे। अगर आप फ्रेश मटर यूज़ कर रहे हैं तो पहले मटर को अलग से बॉईल कर लें, उबाल लें, उसके बाद ही आप इसमें ऐड करें। एक टेबल स्पून के जितनी कसूरी मेथी डाल देंगे हाथ से क्रश करके, साथ ही थोड़ी सी धनिया पत्ती डाल देंगे बारीक कटी हुई और आधा चम्मच हम इसमें गरम मसाला ऐड कर देंगे। एक टेबल स्पून मतलब एक बड़े चम्मच के जितना मैं यहाँ पे टोमेटो केचप डाल रही हूँ, ये ज़रूर डालिएगा। इसको डालने से ना सब्ज़ी का टेस्ट एकदम दुगने लेवल पे चला जाता है। अगर टोमेटो केचप नहीं डालना चाहते हैं तो आप इसमें एक छोटा चम्मच चीनी ऐड कर दें सारे मसालों को बैलेंस करने के लिए। अब इन सारी चीज़ों को एकदम बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे और आप ग्रेवी का कलर अभी से देख सकते हैं कितना ज़्यादा शानदार आ रहा है। बस अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसे ढक देंगे और ढक के पाँच से सात मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे अच्छे से पकने देंगे। तो यहाँ पे पाँच से सात मिनट हो चुका है और आप सब्ज़ी की रंगत सेक सकते हैं। वाओ, कितना शानदार कलर आया है सब्ज़ी का और ग्रेवी का टेक्सचर भी आप देख सकते हैं कितना बढ़िया और कितना शानदार है। कोई कह सकता है कि ये सब्ज़ी मतलब ये ग्रेवी आपने घर में बनाई है, बिना क्रीम, बिना काजू, बिना मलाई के, बिना दही के, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है अभी मेरे पूरे घर में। तो फ्रेंड्स अब आप क्या करेंगे, ये जो हमने पनीर काट के रखा हुआ था ना, ये पनीर हम इसी में ऐड कर देंगे। जैसे कि मैंने कहा कि आप चाहें तो पनीर को हल्का सा फ्राई करके भी ले सकते हैं, लेकिन हमारे यहाँ पर्सनली सबको पनीर इसी तरह से पसंद है, तो मैं यहाँ पे कच्चा पनीर ही डाल रही हूँ। अब पनीर डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे ढक देंगे सिर्फ दो से तीन मिनट के लिए। दो से तीन मिनट में ही सब्ज़ी हमारी बनके तैयार हो जाएगी। बहुत ज़्यादा ओवर नहीं कुक करना है। ओवर कुक करने से कई बार जो पनीर होता है ना वो हार्ड हो जाता है। तो बस यहाँ पे दो से तीन मिनट हो चुके हैं, सब्ज़ी हमारी बनके बिल्कुल तैयार हो चुकी है। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही शानदार खुशबू आ रही है सब्ज़ी की। जब आप इस तरह से बनाएंगे ना तो ही आपको पता चलेगा, मतलब मेरे बताने से आपको नहीं पता चलेगा कि ये सब्ज़ी कितनी ज़्यादा शानदार बनी थी। ऊपर से थोड़ी सी बारीक कटी हुई धनिया पत्ती डाल देंगे और बस गैस को बंद कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो फ्रेंड्स ये लीजिए, ये हमारी बहुत ही टेस्टी और शानदार matar paneer ki sabji हो गई है बनके तैयार। आप भी एक बार इस तरह से ये सब्ज़ी अपने घर में ज़रूर ट्राई करें। ट्राई करने के बाद रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएं। आज की वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। Thank you so much for watching.